Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोग इंडियन जो जियोग्राफर के कंट्रीब्यूशन है हमारी जियोग्राफिकल जो थॉट की Evolution में, उसको हम लोग डिस्कस किए हुए थे। और आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जो जर्मन जियोग्राफर के क्या कंट्रीब्यूशन है हमारे Geographical Thought के Evolution में, उसको यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, जर्मन जियोग्राफर ने बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दिया है यहाँ पे डायरेक्टली Geography को, जियोग्राफिकल नॉलेज में। इसके अलावा Geography के डिफरेंट जो पर्सपेक्टिव हैं कि Human geography स्टडी करनी चाहिए, फिजिकल Geography स्टडी करनी चाहिए, या जो इनके अलग-अलग जो कॉन्सेप्ट हैं जैसे डिटर्मिनिज्म का कॉन्सेप्ट है, या आप बोल सकते हो जो पॉसिबल, पॉसिबिलिज्म का जो हमारी कॉन्सेप्ट है, उन सारे कॉन्सेप्ट को इवॉल्व करने के लिए, क्लेरिफाई करने के लिए जर्मन जियोग्राफर ने बहुत ज़्यादा यहाँ पे कंट्रीब्यूट किया है। तो वैसे तो बहुत सारे जर्मन जियोग्राफर हैं, लेकिन कुछ जो मेन हमारे जर्मन जियोग्राफिकल हैं जो स्टार्टिंग में, Geographical की नॉलेज को या जियोग्राफिकल की डायरेक्शन को सेव करने के लिए जो हेल्प किए हैं वो इतने सारे हैं। एक बार नाम रीड करते हैं, इसके बाद थोड़ा-थोड़ा इनकी कंट्रीब्यूशन को यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे। पहला है इमैनुअल कांत, दूसरा है वेरेनियस, तीसरा है Carl Ritter, Alexander Humboldt, Alfred Hettner, Friedrich, यहाँ पे, रेटजेल और डब्लू पेंक, जो लैंडफॉर्म Evolution को भी यहाँ पे पेंक का जो erosional cycle, landform development cycle हम लोग ऑलरेडी स्टडी किए हैं, ये हमारे जर्मन जियोग्राफर थे। फिर कोपेन का जो क्ला-, क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन हम लोग डिटेल में स्टडी कर चुके हैं, वो भी हमारे जर्मन जियोग्राफर थे। और क्रिस्टालर का सेंट्रल प्लेस थ्योरी, ये भी हमारी जर्मन जियोग्राफर थे। तो इन सारे जो जर्मन जियोग्राफर हैं, इन्होंने Geographical Thought को इवॉल्व करने में बहुत ज़्यादा हेल्प किया है। अब एक एक करके थोड़ा-थोड़ा यहाँ पे स्टडी कर लेते हैं। इमानुअल कांत ने क्या कंट्रीब्यूट किया है। एक्चुअली इमानुअल कांत तो यहाँ पे, आ, फिलोसफर थे, आ, लेकिन इमानुअल कांत ने यहाँ पे प्रपोज किया था फर्स्ट जो नेबुलर हाइपोथेसिस थी, जो एक्सप्लेन करती है कि हमारी अर्थ सिस्टम, सोलर सिस्टम कैसे बने, हमारी यूनिवर्स कैसे बने। तो नेबुलर हाइपोथेसिस को प्रपोज करने वाले इमानुअल कांत थे। बाद में बहुत सारे जियोग्राफर ने यहाँ पे रेक्टिफाई किया है और अभी हमारी नेबुलर हाइपोथेसिस रिफाइन वर्जन में आप, आ, इसको हम लोग ऑलरेडी भी पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो नेबुलर हाइपोथेसिस का कॉन्सेप्ट जो है इमानुअल कांत ने यहाँ पे प्रपोज किया हुआ था। फिर देखो वेरेनियस, वेरेनियस जो हमारी, आ, दूसरे हमारे जियोग्राफर हैं, जर्मन जियोग्राफर, उन्होंने क्या कंट्रीब्यूट किया था? उन्होंने फिजिकल Geography और Human geography में डिफ्रेंशिएट किया था। तो फर्स्ट जियोग्राफर थे जो डिफरेंस यहाँ पे, आ, डिफरेंस बताए थे फिजिकल Geography और Human geography में। तो जो हमारी, आ, जो डाइकोटोमी जो क्रिएट हुई थी फिजिकल वर्सेस Human geography, उसको भी क्लेरिफाई यहाँ पे किया था वेरेनियस ने, यानी फर्स्ट ये जियोग्राफर थे, ये हमारे जर्मन थे।
अब देखो कार्ल रिटर और हमारे हमबोल्ट जो थे, वो हमारे अलेक्जेंडर हमबोल्ट जो थे, वो दोनों को मॉडर्न जो Geography की फाउंडर बोला जाता है, Geography का मॉडर्न फाउंडर बोला जाता है कार्ल रिटर को। कार्ल रिटर ने क्या कंट्रीब्यूट किया हुआ था? कार्ल रिटर ने सबसे पहले तो यहाँ पे अफ्रीका यूरोप का डिटेल में मैप पब्लिश किया था। इसके अलावा ये बिलीव करते थे डिटर्मिनिज्म अप्रोच पर बिलीव करते थे और इनका मानना था कि जो गॉड ने अर्थ को क्रिएट किया है और अर्थ की जो जो भी इन्वायरमेंट है, बायोस्फीयर है, वो बनाए गए हैं भगवान के द्वारा और किस लिए बनाए गए हैं? ह्यूमन के रहने के लिए। ठीक है, तो कार्ल रिटर इस पर विश्वास करते थे। इसके अलावा he believed geographical is a integral part of scientific discipline, यानी Geography को साइंस का ही पार्ट एक बनाते थे, मानते थे कार्ल रिटर। तो अब देखो हमबोल्ट ने क्या यहाँ पे कंट्रीब्यूट किया था। आ, इनका यूनिक जो कंट्रीब्यूशन था, उन्होंने बोला था फॉरेस्ट ग्रोथ और रेनफॉल पे रिलेशन इन्होंने बताया था। इसके अलावा वर्ल्ड मैप को भी ड्रॉ किया था जिसमें कि आइसोथर्म्स, आइसोथर्म्स थर्म्स क्या होते हैं, जो हमारी सेम टेम्परेचर वाले जो लाइन होते हैं या लोकेशन होते हैं उसको यहाँ पे लिंक किया हुआ था जो, और यहाँ पे आप बोल सकते साइबेरिया वाला जो एरिया था वहाँ पे आइसोथर्म्स इन्होंने ड्रा किया था वर्ल्ड मैप में, तो इनका कंट्रीब्यूशन था। इसके अलावा परमाफ्रोस्ट, जो परमाफ्रोस्ट एक टर्म्स होता है जो कि परमानेंटली जो हमारी बर्फ से ढका होता है एक दो साल के लिए, वो हमारी जो टर्म्स होता है फर्स्ट टाइम इन्होंने ये टर्म्स को कॉइन किया था हमबोल्ट ने। तो ये इनका कंट्रीब्यूशन क्या है, आइसोथर्म्स ड्रा करने के लिए, परमाफ्रोस्ट टर्म्स को उजागर करने के लिए और रेनफॉल और फॉरेस्ट में दोनों में रिलेशनशिप बताने के लिए, तो इनका कंट्रीब्यूशन था। इसके अलावा अल्फ्रेड हेटनर की आती है कंट्रीब्यूशन, ये भी जर्मन जियोग्राफर थे। इन्होंने जो जो डिफरेंट जो फिनोमेना थे जैसे अर्थ सरफेस में उसके डिफरेंट जो पार्ट, हेटनर क्या बोलते थे, Geography को डिफाइन किया था हेटनर ने। इसको एक बार रीड करते हैं। Hettner define the geography as a geography the study the differences of phenomena usually related to different part of earth surface. Earth surface में जो डिफरेंट जो फिनोमेना है उसको यहाँ पे रिलेट किया था Geography से। इसके अलावा he believed geography is a study of geographical distribution on the earth surface. Geographical की जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसको स्टडी करनी चाहिए Geography में, तो इनका कंट्रीब्यूशन था Geography को डिफाइन करना और Geography में क्या स्टडी करनी चाहिए वो सब चीज़ें इन्होंने बताया हुआ था अल्फ्रेड हेटनर ने। इसके अलावा फ्राइडरिच फ्राइडरिच जो रेटजल थे उन्होंने क्या कंट्रीब्यूट किया था, रेटजल ने यहाँ पे अपोज किया था डिटर्मिनिज्म थॉट को। ठीक है, डिटर्मिनिज्म थॉट यानी कि जो ह्यूमन को यहाँ पे एक्चुअली डिटर्मिनिज्म को हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें ह्यूमन को पैसिव एजेंट बताया गया है और जैसा इन्वायरमेंट बिहेव करती है वैसे ह्यूमन को अपने उसके अकॉर्डिंग ही चलना पड़ता है। तो डिटर्मिनिज्म थॉट को इन्होंने अपोज किया था फ्रेडरिक रेटजल ने Geography में, और कि और इन्होंने एग्जाम्पल भी दिया था कि जो दो एथनिक ग्रुप होती है सेम लोकेशन पर, जैसे नॉर्थ ईस्ट एक मान लो लोकेशन हो गया, एक एग्जांपल आप दे सकते हो, नॉर्थ ईस्ट एक लोकेशन हो गया, नॉर्थ ईस्ट में बहुत सारे एथनिक ग्रुप हैं और सबका वे ऑफ जो लिविंग है अलग अलग है। तो इन्होंने यही बताया था कि डिटर्मिनिज्म को अपोज किया था कि ऐसा नहीं है कि जैसा इन्वायरमेंट रहता है वैसे ही पीपल बिहेव करते हैं, सेम इन्वायरमेंट में दो जो इथनिक ग्रुप हैं उनका बिहेवियर अलग अलग होता है। तो ऐसा इन्होंने आ, आ, एक एक तरह से क्रिटिसाइज किया है डिटर्मिनिज्म को। तो और इन्होंने बोला था कि सेम इन्वायरमेंट जो होती है डिफरेंट पीपल के लिए डिफरेंट मीनिंग होती है, उनकी बैकग्राउंड कैसा है, कल्चर कैसा है, नॉलेज कैसा है, उस पर डिपेंड करता है कि उस इन्वायरमेंट को कैसा परसीव कर रहा है। तो काफ़ी अच्छा इन्होंने कंट्रीब्यूट कंट्रीब्यूशन था फ्रेडरिक रेटजल का। इसके अलावा हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ वाल्ट वाल्टर जो पेंक है लैंडफॉर्म डेवलपमेंट का, जो डेविस की साइकिल के आधार पे ही इन्होंने कंट्रीब्यूट किया हुआ था। ये भी हमारे जर्मन जियोग्राफर थे और ये जनरली डेविस की जो ट्रायोस थी उसी के संदर्भ में थोड़ा सा मॉडिफाई करके इन्होंने पेंक ने अलग ही अपना इरोजनल साइकिल यहाँ पे दिया हुआ था। और एक्चुअली इरोजनल साइकिल में इन्होंने बोला था कि पेंक ने रिजेक्ट किया था कि जो स्टेज जो होती है सिक्वेंशियल ना होके यहाँ पे एक इंटरप्शन भी आ सकती है, रिजुनेशन जब लैंडफॉर्म को होती है तो फिर से साइकिल हमारा स्टार्ट हो जाता है। सिक्वेंशियल ना होकर यहाँ पे साइक्लिक नेचर भी हो सकती है, ऐसा पेंक ने फर्स्ट टाइम इन्होंने कंट्रीब्यूट किया था इरोजनल साइकिल में। तो ये हमारी पेंक का कंट्रीब्यूशन हो गया। इसके अलावा हम लोग देखें हुए क्रिस्टालर का सेंट्रल प्लेस थ्योरी को हम लोग ऑलरेडी डिटेल में स्टडी कर ही चुके हैं और कोपेन के क्लासिफिकेशन को भी हम लोग डिटेल में स्टडी कर चुके हैं। ये सारी जर्मन जियोग्राफर हैं जो Geographical नॉलेज को, Geographical Thought को यहाँ पे इवॉल्व होने में हेल्प किया है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। I hope यहाँ पे जो हम लोग डिस्कस किए हैं आपको यहाँ पे पसंद आए होंगे। तो thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.